हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर मैं generalised three dimensional equation of continuity equation in Cartesian coordinate system derive करने जा रहा हूँ। तो आपका टाइम सेव करने के लिए मैंने कुछ चीज़ें यहाँ पे पहले ही से लिख रखा है। यहाँ पे मैंने एक ये फ्लूइड एलिमेंट कंसीडर किया है, ये क्यूबॉइडल शेप का फ्लूइड एलिमेंट है और इस फ्लूइड एलिमेंट का जो डायमेंशन है वो आप देख सकते हैं डी एक्स है, डी वाई है और डी जेड है, है ना। और यहाँ से आप डायरेक्शन भी देख सकते हैं, बेसिकली ये एक्स डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाई डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये जेड डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना। जेड डायरेक्शन बेसिकली क्या होगा, ये, ये जो पेपर है पेपर के परपेंडिकुलर में जेड डायरेक्शन होगा, ठीक है। ये फ्लूइड एलिमेंट आपने समझा। इसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ पैरामीटर लिख रखे हैं, जैसे M dot X, M dot Y और एम डॉट जेड, ठीक है। डॉट जब किसी के ऊपर लगा देते हैं तो उसका मतलब हो जाता है रेट। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक्स का मतलब ये एक्स डायरेक्शन हो, वाई और जेड। तो यहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं M dot X, M by Z और एम डॉट जेड, ये क्या है, मास फ्लो रेट है एक्स वाई जेड डायरेक्शन। दूसरी चीज़ हमने यहाँ पे कंसीडर किया है जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है उसके you, we और ओमेगा है ना, या डब्ल्यू। तो यू क्या है, velocity in X direction, V क्या है, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन और ओमेगा क्या है, वेलोसिटी इन जेड डायरेक्शन, ठीक है। ये कुछ पैरामीटर जो हमने कंसीडर किए हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और आप देख सकते हैं कि एक्स डायरेक्शन की यदि बात करें, ठीक है, तो हम लिख लेते हैं mass flow in X direction, flow in X direction. मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ कि, कि मास एक्स डायरेक्शन में कितना एंटर कर रहा है। तो एक्स डायरेक्शन जो मास एंटर कर रहा है वो एम डॉट एक्स है, ठीक है, एम डॉट एक्स। अब एक चीज़ समझिए आप यहाँ पे, जब मास एंटर कर रहा है तो एम डॉट एक्स है और कुछ मास इसमें एक्यूमुलेट हो सकता है। तो जब ये लीव करेगा तो आपका लीव करेगा M dot X plus del M X upon del X into D X. ये फ्रैक्शन बेसिकली ये जो कंपोनेंट है ये शो कर रहा है चेंज इन मास, मास में कितना चेंज हो रहा है। ये कहाँ से आया, ये मैथमेटिकल चीज़ होती है, इसको अपन को अभी फॉर the timing हमको रिमेंबर रखना है। सीधा से रिमेंबर कर सकते हैं, डी एम एक्स है इसलिए डी एक्स और, और ये, अ, डेल, डेल एम एक्स है upon del X into D X, है ना। डी एक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इसकी डायमेंशन को, है ना। तो एम डॉट एक्स है, एम डॉट एक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, mass flow rate in X direction. अब मास फ्लो रेट का फॉर्मूला होता है मास अपॉन टाइम होता है, और मास फ्लो रेट को आप इस तरह से भी कैलकुलेट कर सकते हो, डेंसिटी इनटू डिस्चार्ज, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ ये कहाँ से आया डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, और डिस्चार्ज क्या होता है, वॉल्यूम अपॉन टाइम। तो वॉल्यूम से वॉल्यूम कैंसिल आउट होगा, तो mass upon time, mass flow rate यही तो होता है, मास अपॉन टाइम, ठीक है। तो आपका मास फ्लो रेट आ रहा है।
इसके बाद एम डॉट एक्स निकल आया आपका, तो आपने ये देखा। अब ये जो डिस्चार्ज होता है, ठीक है, डिस्चार्ज निकालने का फॉर्मूला होता है, डिस्चार्ज निकालने का फॉर्मूला होता है क्यू इक्वल्स होता है एरिया इंटू वेलोसिटी, है ना, जिसको आप ए इंटू we भी लिख सकते हैं। अब यदि हम एक्स डायरेक्शन में बात करें तो इसका जो सब्जेक्टेड एरिया है वो सब्जेक्टेड एरिया क्या कौन सा है, ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, डी वाई है और ये क्या है, डी जेड है, ठीक है। तो एरिया को लिख सकते हैं। तो एम डॉट एक्स को आप फाइनल कैसे लिख सकते हैं, Rho density into Q, Q क्या है, एरिया, तो एरिया की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, D Z into D Y, या मैं लिख देता हूँ यहाँ पे D Y into D Z और वेलोसिटी, तो वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में कितना है, यू, तो ये आ गया यू, ठीक है। तो यहाँ से एम डॉट एक्स की जो वैल्यू आ गई आपकी, वो आ गई आपका rho U D Y D Z, ठीक है। ये वैल्यू आ गई आपकी एक्स डायरेक्शन में जो मास एंटर कर रहा है, ठीक है। इसको फर्दर सॉल्व करते हैं। अब हम निकालते हैं मास लीविंग एक्स डायरेक्शन, ठीक है। तो मास लीविंग एक्स डायरेक्शन, ठीक है। तो मास जो लीव कर रहा है उसका हमने निकाल रखा है, वो क्या है, M dot X plus del M X upon del X into D X, ठीक है। अब मास एक्युमुलेटेड है ना, कितना मास इसमें अख-, इकट्ठा होगा, तो मास एक्युमुलेटेड निकाल सकते हैं। मास एक्युमुलेटेड क्या हो जाएगा, इनिशियल माइनस फाइनल, तो मास एक्युमुलेटेड, तो मास एक्युमुलेटेड इक्वल्स आ जाएगा, देखो मास एंटर कितना कर रहा है, एम डॉट एक्स एंटर कर रहा है, लीव कितना कर रहा है, M dot X plus del M X upon del X into D X, तो एम एक्स में से एम एक्स माइनस हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, ये वाला पार्ट, है ना। सीधा सा मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, मास एक्युमुलेट क्या हो जाएगा, कितना मास एंटर कर रहा है माइनस कितना मास लीव कर रहा है, तो लीव क्या कर रहा है, M dot X plus del M X upon del X into D X, ठीक है। अब यहाँ से आप इसको सॉल्व करेंगे तो इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा, minus del M X into del X into D X, okay. अब हमने क्या किया हुआ है, एम एक्स की वैल्यू निकाल रखी है, एम डॉट एक्स की वैल्यू निकाल रखी है, है ना। एम डॉट एक्स की वैल्यू क्या है, ये है rho U D Y D Z, ठीक है। तो ये एम डॉट एक्स की जो वैल्यू है मैं उसको मैं यहाँ पे पुट अप कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये आ जाएगा minus del upon del X और इसकी वैल्यू है आपका rho U D Y D Z और इंटू ये डी एक्स है। इसको हम फर्दर लिख देते हैं माइनस, इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, Del upon del x, ठीक है, और रो यू, और ये डी एक्स को हम अंदर ले सकते हैं, ठीक है। तो डी एक्स को अंदर लोगे तो आपका क्या आ जाएगा, हाँ इसमें छोटा सा और ये देख सकते हैं डी वाई और डी जेड है, इनकी वैल्यू क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो कांस्टेंट है तो इसको आप बाहर ले सकते हैं, तो अंदर क्या बचेगा, रो यू, और ये इसको आप लिख सकते हो del x into D Y into D Z. अब आप देखो ये जो फ्लूइड एलिमेंट है, क्यूबॉइडल फ्लूइड एलिमेंट, इसकी लेंथ क्या है, डी एक्स है, विड्थ क्या है, डी जेड है, हाइट क्या है, डी वाई है। तो इसका जो वॉल्यूम होगा वो क्या हो जाएगा, D x into D Y into D Z. तो बेसिकली ये जो रिप्रेजेंट कर रहा है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वॉल्यूम को रिप्रेजेंट कर रहा है इस फ्लूइड एलिमेंट का। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ फर्दर इक्वल्स, इसको मैं इस तरह से डिवाइड कर देता हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका minus del upon del x into rho u, और ये क्या हो जाएगा, डी वी, ठीक है। जिसमें डी वी क्या है, ये जो फ्लूइड एलिमेंट है, ये जो फ्लूइड एलिमेंट है इसका वॉल्यूम डी वी है। तो ये आ गया आपका mass accumulated in x direction, ठीक है, mass accumulated in x direction मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, जिससे mass accumulated in x direction, ठीक है। सेम प्रोसेस फॉलो करके हम क्या निकाल सकते हैं, mass accumulated in y direction, mass accumulated in z direction. तो mass accumulated in y direction निकाल लेता हूं मैं, तो प्रोसेस पैरामीटर उसी तरह से चेंज हुआ, तो ये माइनस हो डेल अपॉन डेल वाई, और यहाँ पे रो, तो डेंसिटी सेम है आ, हर जगह, और ये यू की जगह क्या आ जाएगा, वी आ जाएगा, बाई डायरेक्शन वेलोसिटी we है, स्मॉल we, और ये डी वी। ये आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है, स्मॉल we velocity को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वॉल्यूम को रिप्रेजेंट कर रहा है। ऐसे ही mass accumulated in z direction, in z direction, तो mass accumulated in z direction similarly आ जाएगा डेल अपॉन डेल जेड और रो ओमेगा इंटू डी वी, ठीक है। तो यदि हम टोटल मास एक्युमुलेटेड की बात करें अब, ठीक है, टोटल मास एक्युमुलेटेड की बात करें तो टोटल मास एक्युमुलेटेड कितना आ जाएगा, टोटल मास एक्युमुलेटेड, एक्युमुलेटेड मतलब उसमें इकट्ठा कितना हो रहा है, तो ये हो जाएगा आपका minus del upon del x rho u d v plus minus of del upon del y और ये rho V D B plus मैं लिख देता हूँ उसको भी minus of del upon del Z rho omega और डी बी। ठीक है, ये टोटल मास एक्युमुलेटेड आ गया। अब इसको थोड़ा सा दूसरे तरह से सोचते हैं। अभी हमने रेट ऑफ मास एक्युमुलेटेड निकाला, अब जैसे दूसरी तरह से हम इसको एनालाइज करें तो क्या देखेंगे, इसमें मास कितना कलेक्ट हो सकता है, जितना इसका वॉल्यूम होगा उतना ही मास इसमें कलेक्ट हो सकता है, एक्युमुलेट हो सकता है। तो मास एक्युमुलेटेड इक्वल्स कितना हो जाएगा, इसका डेंसिटी इंटू इसका वॉल्यूम, है ना। डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, मास आ जाएगा, है ना। वॉल्यूम को हमने क्या लिया है यहाँ पे, इसका जो फ्लूइड एलिमेंट का वॉल्यूम है रो डी वी, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ मास है, लेकिन आपको क्या निकालना है, जो आप कंसीडर करके चल रहे हैं वो क्या है, मास फ्लो रेट कंसीडर करके चल रहे हैं। तो ये हो जाएगा एम डॉट मतलब एम अपॉन टी इक्वल्स क्या हो जाएगा, rho D B upon T, ठीक है। तो यहाँ पर वॉल्यूम तो कांस्टेंट है, तो ये हो जाएगा आपका D rho upon D T. Time आप कम लेके चल रहे हैं तो इसलिए इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी D rho upon D T into D V, ठीक है। ये मास फ्लो रेट आ गया, मास कितना एक्युमुलेट हो सकता है इसमें, इसकी वैल्यू आ गई। अब इसको इक्वेशन नंबर, ये यहाँ पे जो हमने निकाला है इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। और ये जो दूसरी तरह से हमने निकाला इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। तो वन और टू दोनों इक्वल होना चाहिए, क्योंकि दोनों क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मास एक्युमुलेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं फर्दर। तो सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं, इसको भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पे जो मास एक्युमुलेटेड आया है, तो ये आ जाएगा minus del upon del x rho u minus, हाँ मैं क्या करता हूँ डी बी को कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, तीनों में डी बी इसलिए डी बी को कॉमन ले लिया। डेल अपॉन, ये भी माइनस में आएगा, del y okay into rho v minus del upon del z into rho omega, ठीक है। अब ये किसके बराबर हो जाएगा, ये आपका इसके बराबर हो जाएगा, कितना मास एक्युमुलेट, तो d rho upon D T into D V, D V से डी वी कैंसिल आउट हो गया। इसको थोड़ा फर्दर और सॉल्व करते हैं।
फर्दर इसको यदि आप सॉल्व करेंगे तो ये किस तरह से आ जाएगा, आ, हम इस वाले टर्म को उधर ले जा सकते हैं या ये जितने ये टर्म्स हैं इनको इधर ले जाते हैं, तो ये आपका इक्वेशन कुछ इस तरह से आ जाएगा, del upon del x rho u plus del upon del y rho v plus del upon del z rho omega plus d rho upon d t equal zero. ये आपका रिप्रेजेंट कर रहा है जनरलाइज्ड इक्वेशन, है ना। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है आपका जनरलाइज्ड इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि Cartesian coordinate system में है। अब इसमें कुछ स्पेसिफिक केसेस हो सकते हैं, वो हम अभी देखते हैं। Coordinate system. अब मान लो फ्लो स्टीडी हो, है ना, फ्लो स्टीडी होगा तो उस केस में क्या होगा, जो फ्लो के पैरामीटर वो टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहे होंगे, तो ये d, d rho upon d t equals क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो flow for, for steady flow, तो इसमें क्या d rho by d t zero हो जाएगा, तो ये आ जाएगा del upon del x rho u plus del upon del y rho v plus del upon del z rho w equals क्या आ जाएगा, जीरो। ये किसके लिए, स्टीडी फ्लो के लिए। अब यदि फ्लूइड इनकम्प्रेसिबल हो, फ्लूइड इनकम्प्रेसिबल, तो फ्लूइड इनकम्प्रेसिबल होगा तो उस केस में क्या होगा, डेंसिटी आपकी कांस्टेंट होगी, रो इक्वल्स कांस्टेंट। तो रो कांस्टेंट है तो आप इस समय से रो बाहर निकाल सकते हैं, तो क्या आ जाएगा, रो बाहर आ जाएगी और del, del u upon del x plus del v upon del y plus del omega upon del z equals zero. फिर इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो ये इक्वेशन आ जाएगी। अब यहाँ से डेल कन्वर्ट हो जाएगा उसमें डी में, तो ये आ जाएगा d u upon d x, या sorry del u upon del x plus del v upon del y plus del omega upon del z equals zero. ठीक है, तो ये आपका इक्वेशन हो गया, लेकिन ये किसके लिए वैलिड है, स्टीडी एंड इनकम्प्रेसिबल फ्लो। ठीक है, तो ये आपका स्टेडी एंड इनकम्प्रेसिबल फ्लो के लिए वैलिड है।